हाँ जी, राम राम जी। अपनी तैयारी को परखने का शानदार मौका है इस बार आपके लिए। पूरे हरियाणा में CET offline test three होने जा रहा है। पूरे हरियाणा में ऑल ओवर हरियाणा सेंटर उपलब्ध है। Registration Start हो गए हैं। कौन कौन से एग्ज़ाम सेंटर हमने बनाए हैं पूरे हरियाणा में, क्या बेनिफिट होगा, इस वीडियो को एंड तक देख लीजिए। 30 अप्रैल को पूरे हरियाणा में CET test three होने वाला है। OMR के ऊपर एग्ज़ाम होगा। चालीस रुपये इसकी फ़ीस है। ओ जो बच्चे ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे और जो ऑफलाइन रजिस्ट्रेशन करेंगे उनकी पचास रुपये फ़ीस है। एकेडमी में जाके आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। ठीक है, रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करना चाहते हैं KTDT online education app पे आप कर सकते हैं। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। आपको करना क्या होगा, KTDT app पे अपना अकाउंट बनाना होगा। उसके बाद में वहाँ पे आपको ऑफलाइन टेस्ट का बटन दिखेगा और उसके अंदर आपको दिखेगा अपकमिंग एग्ज़ाम। ये CET offline test three है, सौ नंबर का है और 26 अप्रैल तक अप्लाई होंगे और 30 अप्रैल साढ़े बारह बजे से लेकर दो बजे के बीच में एग्ज़ाम है ऑफलाइन। चालीस रुपये फ़ीस है। यहाँ पे ज्वाइन नाउ के ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको अपनी डिटेल एंटर करनी है, आधार कार्ड का पूरा नंबर या वोटर आईडी का पूरा नंबर या ड्राइविंग लाइसेंस का। यहाँ पे प्रॉपर बढ़िया मोबाइल नंबर डालना है। यहाँ से आपकी डेट ऑफ बर्थ और सबमिट के ऊपर क्लिक करना है। सेंटर कौन कौन से हैं इस बार अभी तक? कैरियर पावर है, हिसार न्यू विजन है बरवाड़ा, क्लीन स्लेट एकेडमी है आदमपुर, वेटिकन इंस्टीट्यूट है रोहतक, वेटिकन इंस्टीट्यूट है मैम, विजुअल आईएएस एकेडमी है पानीपत, राघवेंद्रा क्लासेज सोनीपत है, वेटिकन इंस्टीट्यूट गोहाना है, रेडिफ एकेडमी करनाल है, भारद्वाज इंस्टीट्यूट कुरुक्षेत्रा है, साइस एकेडमी पेहवा है, लुसेंट कोचिंग क्लासेस गुरुग्राम है, career point library Firozpur Jhirka Nuh है, रेवाड़ी कैंपस रेवाड़ी में है, वेटिकन इंस्टीट्यूट कोसली है, ध्येय कोचिंग सेंटर झज्जर है, परिष्कार एकेडमी महेंद्रगढ़ है, माउंटेन एकेडमी भाडरा बाडसा बाडरा चरखी दादरी बाडड़ा, द गुरु इंस्टीट्यूट भिवानी है, ब्राइट फ्यूचर लाइब्रेरी जुई है, Saraswati institute defence academy Loharu, Tayal competition classes Jind, Lakshya coaching classes Sirsa, career and competition Charkhi Dadri, Radha Krishna academy Jagadhri, Saraswati classes Kalayat, Vatican institute Dosadka Ambala, achievers academy Palwal, dream career academy Bawanikheda, Haryana IQ academy Bilaspur Yamunanagar, value plus library Uchana, national coaching centre Ateli Mandi, study point library Tosham, K N D library Assandh, the Times library Kaithal, award academy Behal, Aryabhatta academy Narnaul, galaxy axis coaching point Fatehabad. ये अड़तीस सेंटर है जिसके रजिस्ट्रेशन आज 20 तारीख को चल रही हैं, 20 तारीख को वीडियो मिल रही है, आप बना रहा हूं। और जब आप ये वीडियो देख रहे हैं, हो सकता है 21 को, 22 को, 23 को, हो सकता है 5 सेंटर 10 सेंटर और भी ऐड हमारे इस लिस्ट में हो गए हों। तो आप ऐप के ऊपर जाके ये सारे सेंटर है वो देख सकते हैं और आप अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो कर सकते हैं। ठीक है जी। अब दोस्तों बता देता हूँ, यदि आप इस टेस्ट में पार्टिसिपेट करते हो तो आपका क्या फ़ायदा है। एक तो दोस्तों, आप ओएमआर भरते समय बहुत सारी मिस्टेक करते हो, जिसकी वजह से यदि आप टॉपर भी हो गए आपका सिलेक्शन नहीं होता है। तो वो जो गलतियां हैं ना, जो आप ओएमआर भरते समय गलतियां करते हो, आप प्रैक्टिस इतनी कर लोगे सीईटी एग्ज़ाम तक कि आपकी ये गलतियां जो होनी है वो यहीं पे हो लगी, रियल एग्ज़ाम में कोई गलती नहीं होगी। इसके अलावा सीईटी का एग्ज़ाम 10 से 15 लाख बच्चों का होगा, तो आपको अपनी रैंकिंग, अपनी आपकी जो तैयारी पर रखनी है वो हज़ारों बच्चों के बीच में कम से कम परखनी चाहिए। तो ये मौका आपको यहाँ पे मिल रहा है। इसके अलावा दोस्तों, आप बार बार कमेंट करते हो कि कौन से सब्जेक्ट को ज़्यादा पढ़ना चाहिए, कौन से सब्जेक्ट को कम पढ़ना चाहिए, तो यहाँ पे आपको सब्जेक्ट एनालिसिस किया जाएगा कि आपके मैथ में कितने नंबर है, इंग्लिश में कितने नंबर है, हिंदी में कितने नंबर है। आपको पता चलेगा कि रेगुलर आपके कंटिन्यू आपके हिंदी में बढ़िया नंबर आ रहे हैं, तो इसका मतलब यह है कि हिंदी की तैयारी आपकी ठीक है, आपको बाकी सब्जेक्ट पे और ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। तो ये है मामला का पूरा का पूरा। रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए हैं, 100 से 150 बच्चों ने रजिस्ट्रेशन अभी पिछले 10 मिनट में कर लिया है और सीट लिमिटेड है दोस्तों, क्योंकि ऑफलाइन एग्जाम है तो सीटिंग कैपेसिटी के हिसाब से ही रजिस्ट्रेशन होते हैं। फटाफट अपना रजिस्ट्रेशन कर लीजिए। यदि आपको ऑनलाइन की नॉलेज नहीं है, आप अपने संस्थान में जाके रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। भगवान करे आप सभी का समय शुभ रहे।